हेलो एवरीवन, सभी को नमस्कार। तो कल से सीजीएल 22 मेंस के एग्जाम शुरू हो रहे हैं। तो इस सेशन में हम ये बिल्कुल बात नहीं करने वाले कि अब आपको ये करना चाहिए आखिरी के दिन, ये नहीं करना चाहिए। देखिए, जो भी करना था, जितनी बेस्ट तैयारी करनी थी वो अब आप कर चुके हैं। इस टाइम जस्ट रिलैक्स करिए, अपने दिमाग में से इस चीज़ का प्रेशर निकाल के जाना है कि मेरा ये टारगेट है, इतने सवाल मुझे करके आने हैं, ये वाली मेरे को पोस्ट मिल जाएगी। ये सारी जो दिक्कतें हैं, ये सारी जो विचार है अपने दिमाग में से निकाल दो। कल या आगे जब भी आपका एग्जाम है, अपना बेस्ट देने पर आपको फोकस करनी है, दैट्स ऑल। ठीक है, ईश्वर से यही प्रार्थना करिए कि ईश्वर, मैं जितना तैयारी करके आया हूँ या तैयारी करके आई हूँ उस हिसाब से मैं परफॉर्म कर पाऊँ, यही मेरी आपसे इच्छा है, मनोकामना है। दूसरा एक छोटा सा सजेशन आपके लिए ये है कि एग्जाम से पहले बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीना है या एग्जाम के दौरान भी ज़्यादा पानी नहीं पीना है। जितना पानी पीना एग्जाम से एक घंटे पहले आप पी लो, क्योंकि बॉडी लगभग उतने टाइम में वाटर को फ्लश आउट कर देती है। एग्जाम से जस्ट पहले, एग्जाम के दौरान अगर प्यास लगती है तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ पानी मत पियो, थोड़ा सिप या घूंट भर ही पानी पीना है जिससे बस तृप्ति टाइप हो जाए थोड़ी सी। ठीक है, ये बहुत छोटी सी बात लगे, अरे यार क्या होगा, वॉशरूम जाना पड़ेगा, भाई एक डेढ़ मिनट बर्बाद हो जाएगी। छोटा पेपर नहीं है, साठ मिनट का, दो घंटे पंद्रह मिनट लगातार बैठना है, जो कि अपने आप में बड़ी बात है। इतनी देर तक वॉशरूम नहीं जाना, एकदम सारा फोकस वहां पर। ठीक है, तो पानी जो है घूंट भर ही पीना, बाकी आपकी इच्छा है। आगे आप सबसे ये भी रिक्वेस्ट है कि यार जैसे आप एग्जाम हॉल से बाहर निकलेंगे, आप किसी नंबर पर फ़ोन करके किसी इंस्टीट्यूट को बताएंगे कि ऐसा ऐसा पेपर आया था, या कई लोग अब एग्जाम सेंटर पर भी आ जाते हैं, वहाँ बताएंगे। आपको बस यही सजेशन है कि आप इसे जितना कम बताएंगे उतना ही आपका फायदा होगा। क्यों? ताकि कंपटीशन का लेवल जो फाइट है वो बराबर लेवल पे रहे। पाँच छः दिन में एग्जाम हो रहा है, अगर एसएससी ने वही लेवल रखा होगा हर दिन पेपर का, आप बता दोगे भाई ये लेवल आया था, तो आगे वाले आने वाले डेज पर ये थोड़ा उनके लिए आसान हो जाएगा। डेफिनेटली हम मानते हैं कि हो सकता है ज़्यादा फर्क ना पड़े क्योंकि नॉर्मलाइजेशन है, but prevention is better than cure. आप अपनी तरफ से जितना उसको कम करें उतना बेहतर है। सभी एजुकेटर से भी मेरी ये रिक्वेस्ट है, जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस बार हमें एनालिसिस नहीं करना चाहिए, बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, सो that इतनी सारी वैकेंसीज है जो डिजर्विंग कैंडिडेट है वो अंदर एग्जाम को क्लियर करके डिपार्टमेंट में घुस जाए। बहुत बड़ा चेंज अभी किया गया एसएससी द्वारा, तो जो है अगर कंपटीशन बढ़िया रहेगा तो सब जो नर्वसनेस का लेवल है बहुत ज़्यादा है, तो सबके लिए नर्वसनेस बराबर रहे तो बढ़िया है। इन शॉर्ट शॉर्ट टर्म तो ठीक है, सब्सक्राइबर्स कुछ गेन हो जाते हैं, कुछ व्यूज आते हैं, बट आप भी ये जानते हो कि बहुत बहुत मिनिमम अमाउंट ऑफ पैसा जो है अगर हम मॉनेटरी बेनिफिट देखें तो वो मिलता है। तो सबसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि हम जितना कम एनालिसिस करें, नहीं करें, उतना बेटर है। बट कुछ लोग डेफिनेटली फिर भी करेंगे, वो उनकी पर्सनल चॉइस है। बट स्टूडेंट्स आपको इसमें जितना कम आपका योगदान है उतना बढ़िया है। अपने जो भी दोस्त यार उन सबको बोलिए कि ये सब हमें नहीं करना है। All the very best.